हम बातें कर रहें दिल से, मैं आपका दोस आपका आजीज सुशी दोस्तों एक साधू एक गली से गुजर रहा था कि अचानक उसके कानों में ये शब पड़े जा पता लगा करा कि सेट धर्मपाल स्वर्ग गया है या नक एक बुढ़िया अपने पंदर साल के पोते से ये बात कह रही थी साधू सोचने लगा तो मैं भी न जानता ये बुढ़िया कैसे जानती है फिर इसका पोता ये पता कैसे लगाएगा कहीं ये बुढ़िया कोई पहुँची वही फकीर तो नहीं इसे जानने के लिए साधू वहीं ठैर गया थोड़ी देर में लड़के ने आकर बताया सेट नर्क गया है साधू ने बुढ़िया के चरण पकड़ लिए बुढ़िया ने पैर छोड़ाते हुए कहा ये क्या कर रहे है माराज आप तो पहुची वह महात्मा लगते हैं फिर आप मेरे पैर क्यों पकड़ रहे हैं साधू ने क्या कहा ये मैं आपको बात मीं बताऊँगा है हम बाते कर रहे हैं दिल से मैं आपका दोस आपका आजीज सुशील दोस्तों मैं आपको एक साधू की कहानी बता रहा था एक गली से वो साधू गुजर रहा था कि अचानक उसके कानों में ये शब पड़े जा पता लगा करा कि सेथ धर्मपाल स्वर गया या नर्क एक बुढ़िया अपने 15 साल के पोदे से बात कह रही थी साधू सोचने लगा कि ये रहसे तो मैं भी नहीं जानता ये बुढ़िया कैसे जानती है फिर इसका पोटा ये पता कैसे लगाएगा कहीं ये बुढ़िया कोई पहुँची हुई फकीर तो नहीं इसे जानने के लिए साधू भी ठैर गया थोड़ी देर में लड़के ने आकर बताया सेट नर्क गया है साधू ने बुढ़िया के चरण पकड़ लिए बुढ़िया ने पैर छुडाते हुए कहा ये क्या कर रहे है माराज आप तो पहुँचे वे मात्मा लगते हैं फिर आप मेरे पैर क्यों पकड़ रहे हैं साधू ने कहा मैं सब समझता हूँ आप कोई साधारन मनुष्य नहीं आपके पास तो बहुत बड़ी सिध्धी है बुढ़िया ने हैरान होकर पूछा कैसी सिध्धी साधू ने कहा बड़े बड़े रिशी और ग्याने भी ये नहीं जानते की मरकर कौन नर्क गया है और कौन स्वर्ग लेकिन आपकी बात तो दूर आपका पोता भी ये जानता है बुढ़िया ने हंसते हुए कहा अरे इसमें जानने की कौन सी बात है जिसके मरने पे लोग रोएं जिसके गुणों की याद करके दुख प्रकट करें उसे निश्चय ही स्वर्ग मिलेगा और जिसके मरने पे लोग घी के दिये चलाएं राहत महसूस करें वो नर्क का भागी बनेगा जो व्यक्ती लोगों की दृष्टी में अच्छा नहीं है जो समाज को संसार को प्रसन नहीं कर सका वो इश्वर की दृष्टी में कैसे अच्छा हो सकता है इश्वर या स्वर्ग की प्राप्ति उसी को हो सकती है जो अपने शुद्ध, स्वच्छ और पावन चरित्र से जनता जनारदन को मुग्द कर ले ये सुनकर साधू नतमस तक हो गया और सोचने लगा साधरन सी दिखने वाली बुढ़िया कितनी समझदार है इसकी समता मैं तो क्या बड़े बड़े रिशी मुनी और दिगज विद्वान भी नहीं कर सकते है दोस्तो आपको ये कहानी कैसे लगी इस पे सोचिए मैं हूँ आपका दोस्त आपका अजीज सुशील और हम बातें कर रहे हैं दिल से दिल की गहराईयों से दोस्तो एक राजा अपने मंत्रियों से बेहद असंतुष्ट था राजा को लगता था कि वो उसकी बात नहीं सुनते उसके खिलाफ शेडियन तो रश्टे हैं लेकिन सामने कोई ऐसा मिसाल नहीं मिलता था कि वो मंत्रियों के खिलाफ कोई कारवाई करे जब उसकी चिंता बहुत बढ़ गई तो वो राज परोहित के पास किया राज परोहित ने उसकी बाते ध्यान से सुनी फिर बोला कि राजा दूसों के बारे में जो कुछ भी सोचे उसके प्रती सावधान रहे राजा ने पूछा ऐसा क्यों पुरहित ने कहा तुम्हारे विचार बहुत शक्तिचाली है वो दूसरों तक पहुंच जाते हैं राजा को विश्वास नहीं हुआ उसने कहा भला मन में सोची बात दूसरों तक कहसे पहुंच जाएगी आपकी ये व्याक्या सहीन लगती तब पुरहित ने अपनी बात समझाने के लिए एक प्रयोग करने की सलाह दी वो क्या सलाह थी? वो प्रयोग क्या था? मैं आपको बाब में रताओंगा मैं हूँ आपका दोस आपका आजीज सुशील और हम बातें कर रहे हैं दिल से दिल की गहराईयों से दोस्तो राजा को विश्वास नहीं हुआ कि मन में सोची बात दूसरों तक पहुंच जाती है राजा को अपने राज पुरहित की व्याख्या समझ में नहीं आए तब ही पुरहित ने अपनी बात समझाने के लिए एक प्रयोग करने की सलाह दी उसने कहा देखो सामने से आता हुआ वो व्यक्ति जो दिखाई दे रहा ना जब वो पास आ जाए तो मैं चाहूंगा कि तुम उसके लिए क्रोध और दुर्भावना से भरी बातें सोचो और तब देखते हैं कि उसका क्या असर होता है जब वो अजनभी खरीब आया तो राजा सोचने लगा इससे तो पकड़ कर काल कोठी में डाल देना चाहिए अच्छा भला मैं राजपरोहित से बातें कर रहा था पता नहीं ये कहां से खलल डालने आ गया जब वो अजनभी बिलकुल पास आ गया तो राजपरोहित ने उससे कहा आओ भाई बैठो पता नहीं ये आदमी कहां से आ गया है अपने को राजा बता रहा है इसे देखकर तुम्हारे मन में क्या आ रहा है क्या विचार है तो उस आदमी ने कहा माफ करना पुरोहित जी पर मेरा तो जी चाहता है कि इसका सर फोड़ दूँ राजा ने ये बात सुनी उसे समझ में आ गया कि उस अजनभी ने भी उसके कुविचार पकड़ लिये थे तब ही वो हिंसक रूप से प्रतिक्रिया करने को प्रेरित हुआ था हम चाहें कुछ न बोलें पर हमारे कुद हाववाव के दौवारा हमारी कुद आवाज के दौञावातायुरन में नकारातमक तरंगें जा सकती है उससे नकेवल दूसरे व्यक्ति पे असर पड़ता है बलकि वो तरंगें लोटकर वापस हम तक भी आती है ये विचार की शक्ति है दोस्तो हम बातें कर रहे हैं दिल से मैं आपका दोस्त आपका अजीज सुशील गजवानी दोस्तो हम चाहे कुछ न बोले पर हमारे करोट के दोरा, हमारे कुरुद हाभाव के दोरा, हमारी कुरुद आवास के दोरा वातावरन में नकारात्मक तरंगे जा सकती है उनसे नकेवल दूसरे व्यक्ति पे असर पड़ता है बलकि वो तरंगे लोटकर वापस हम तक भी आती है हम समझते हैं कि किसी को ये नहीं पता हम क्या सोच रहे हैं पर हमारे विचार ऐसी तरंगें पैदा करते हैं जो कि सुक्ष मस्तर पर दूसरों दौरा पकरी जा सकती है इसलिए बहतर हो कि हम अपने कुविचारों से, क्रोध से बचने की कोशिश करें इसके लिए कई तरीके अपनाए जा सकते हैं पहला तरीका ये है कि जब क्रोध आए तो उसके दुश परिनामों के बारे में सोचें दूसरा तरीका ये है कि हम कोई लक्ष निर्धारित करें और तब सोचें कि क्रोध से उस लक्षा की प्राप्ती में क्या बाधा आएगी तीसरा तरीका है कि हम ध्यान अभ्यास दोरा खुद को ऐसे साध लें कि क्रोध आये ही नहीं दोस्तो एक बार गौतम बुद्ध के पास एक नौजवान आया और अचानक उन्हें अपशब्द कहने लगा गौतम बुद्ध ने इस पे क्या प्रतिक्रिया दी क्या कहा ये मैं आपको बात में बताओंगा हम बातें कर रहे हैं आपके दिल की गहराईयों से तहे दिल से मैं आपका दोस्त आपका अजीज सुशील दोस्तो एक बार गौतम बुद्ध के पास एक नौजवान आया और अचानक उन्हें अपशब्द कहने लगा गौतम बुद्ध चुपचाप सुनते रहे हालांकि उनके शिश्यक क्रोधत उठे और उसे पीटना चाहते थे लेकिन गौतम बुद्ध ने उस नौजवान से कहा शब्दों का जो उपहार तुम मेरे लिए लाए थे वो मुझे इस वीकार नहीं तुम्हारा तौफ़ा तुम्हारे ही पास रहा तुम्हें इसे वापस ले जाना होगा क्रोध को कावू करने का एक और तरीका ये है कि हम निश्चित करें कि ये समय हम अपने विकास में लगाएंगे तो उस दौरान हम क्रोध के आक्रमंट से बस सकते हैं क्रोध आने लगे तो हम अपने आप से ये कह सकते हैं अगर इसे अपने उपर हावी होने दिया तो ये मेरा कीमती समय बर्बात कर देगा काम की जगह मैं बैठा हूँ इसी बारे में सोच तर हूँगा इस हालत में मैं अपने अंतर के नजारों पे कैसे ध्यान टिकाऊंगा मेरे भीतर तो क्रोध पनपता रहेगा इस विचार को आगे ले जाकर हम ये भी सोच सकते हैं कि जिन्दगी में ऐसे हालात हमेशा आते रहेंगे जो मुझे क्रोधित करेंगे क्या मैं जिन्दगी भर किसी न किसी बात पे क्रोधित होते रहना चाहूँगा ये जिन्दगी अन्मोल है ये जिन्दगी अन्मोल है मैं इसे क्रोध में बर्बाद नहीं करना चाहता हम बातें कर रहे हैं दिल से मैं आपका दोस आपका अजीज सुशी दोस्तो प्रसिद्ध विद्वान वाचस पती मिश्र का विभा कम उमर में हो गया था जब वो पढ़ाई पूरी करके घर लोटे तो उन्होंने अपनी मां से वेदांत दर्शन पे गरंत लिखने की आज्या मांगी उन्होंने कहा कि जब तक उनका गरंत पूरा नहो तब तक उनका ध्यान भंग न किया जाए उनकी माता चुंकि काफी बूड़ी हो चुकी थी तो उन्होंने अपने पुत्र की साहित्य साद्ना में सहुख करने के लिए अपनी पुत्र वधू भामती को बला लिया भामती ने वाचस पती की सेवा का दायित्व अपने उपर ले लिया कुछ समय बाद माता जी का देहा अवसान हो गया भामती तनमंद से पती की सेवा में लगी रही वाचस पती मिश्र साहित्य साधना में ऐसे लीम रहे कि उन्हें इस बात का बोधी नहीं हो पाया कि उनकी सेवा कौन कर रहा है इस तरह तीस साल बीट गए तीस साल के बाद क्या हुआ और भामती ने किस तरह अपने पती की सेवा की और क्या वाचस पती अपना कृंट पूरा कर पाए इस पे हम बातें करेंगे हम बातें कर रहे हैं दिल से मैं आपका दोस आपका अजीज सुशी दोस्तो प्रसिद्ध विद्वान वाचसपती मिश्र साहित ये साधना में ऐसे लीन रहे कि उन्हें इस बात का बोधी नहीं हुआ कि उनकी सेवा कौन कर रहा है इस तरह तीस साल बीट गये एक शाम दीपक का तेल खत्म हो गया लेकिन तभी वाचसपती मिश्र का गरंथ भी पूरा हो गया दीपक के बुझने से भामती को बड़ा दुख हुआ उसने सोचा कि वाचसपती को लिखने में नाहक बाधा पड़ी वो दूसरे काम छोड़कर दीपक में जल्दी जल्दी तेल डानने लगी अपने लेखन से अभी अभी मुक्त हुए वाचसपती ने जब अपनी पुस्तक से सर उठाया तो सामने एक अपरीचित नारी को देखकर चौंके उन्होंने सोचा कि ये तो उनकी मा नहीं है फिर उनके अध्यन कक्ष में कौन चलाया है उन्होंने आधर पूर्वक पूछा हे देवी आप कौन है भामती ने कहा हे देव मैं आपकी पत्नी हूँ सुनकर वाचसपती मिश्र जैसे सघन निद्रा से जागे और पूछ बैठे देवी तुम्हारा नाम क्या है उसने उसी तरह सकुचाते हुए कहा मेरा नाम भामती है वाचसपती मिश्र उसके त्याग और सेवा भाव से इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने ततकाल कलम उठाई और अपने ग्रंथ पे लिखा भामती इस तरह उन्होंने अपने पुस्तक का नाम अपनी पती के नाम पे रखा और भामती को उसकी सेवा का पुरसकार देने की कोशिश की सची सेवा का पुरसकार हम बातें कर रहे हैं दिल से मैं आपका दोस आपका अजीज सुशील दोस्तो ईश्वर चन विद्या सागर उन दिनों कलकत्ता के निकटे कस्बे में नौकरी करते एक रात जोर की बारिश हो रहे थी विद्या सागर किवार बंद किये अंदर बैठे थे इतने में किसी ने दर्वाजा खट खटाया विद्या सागर ने उटकर दर्वाजा खोला तो देखा कि पानी से सराबोर एक आदमी बाहर खड़ा ठंड से कांप रहा है विद्या सागर ने बिना कुछ पूछे ही उसे अंदर बुला लिया विद्या सागर के प्यार भरे शब्दों को सुनकर उस आदमी की आंखें भर आई वो अंदर जागर बैठ गया उसने कहा मैं कई घरों में गया लेकिन किसी ने भी मुझे जगा नहीं दी मैं इस कस्बेवे नया हूँ मेरा दोस्ट यहीं रहता है मैं उसी से मिलने यहां पे आया हुआ था लेकिन जब वहां पहुँचा तो देखा कि दर्वाजे पे ताला लटका हुआ है खता लगा कि वो कहीं गया हुआ है आपने मुझ पे बड़ा उपकार किया है इस पे ईश्वर चंद विद्या सागर ने क्या कहा यह मैं आपको बार में बताओंगा हम बातें कर रहे हैं दिल से मैं आपका दोस्ट आपका अजीज सुशी दोस्तो ईश्वर चंद विद्या सागर ने जब दर्वाजा खोला तो देखा कि पानी से सराबोर एक आदमी बाहार ठंद से कांप रहा है विद्या सागर ने बिना कुछ पूचे ही उसे अंदर बुला लिया उस आदमी की आँखों में पानी आ गया उसने कहा मैं कई घरों में गया लेकिन किसी ने मुझे कोई जगा नी दी वहाँ पे खड़ा तक नी किया मुझे मेरा दोस्ट से आ रहता है इस गाव में लेकिन वो कहीं बाहर चला गया है आपने मुझे अंदर बुला कर मुझे बड़ा एहसान किया है विद्या सागर ने कहा एहसान? कैसा एहसान? मैंने तो अपने कर्तवे का पालन किया है अतिथी का सत्कार करना हम सब का परम कर्तवे ही नहीं हमारा परम धर्म भी है अतिथी तो देवता होते हैं विद्या सागर ने देखा कि अतिथी अब भी ठंद से कांप रहा है उन्होंने अतिरी से कपड़े बदलने का आगरा किया और उसे अपने नए कपड़े पहनने के लिए दे दिये कुछ देर बाद उस व्यक्ति ने पूछा एक बात बताएं आपने मुझे बहनुसा कैसे कर लिया हो सकता है कि मैं जूट कह रहा हूँ या गलत इंसान हूँ विद्या सागर ने मुस्कुराते हुए कहा आपका इंसान होना ही काफी है मेरे लिए हर मनुश्य बराबर है मुझे मनुश्यता पे पूरा पूरा विश्वास है अगर कोई गलत रास्ते पे चला भी गया है तो उसे सही रास्ते पे लाया जा सकता है मैं इसी भरोसे पे जीता हूँ वो व्यक्ति उनके प्रती नतमस तक हो गया और उस दिन से उनका शिश्य बन गया दोस्तों इश्वर चन्विद्या सागर की ये छोड़ इसी कहानी आपको कैसे लगी इसमें सोचिए मनुश्यता पे विश्वास कीजिए हम बातें कर रहे हैं दिल से आपके दिल की कहराईयों से मैं आपका दोस्त आपका आजीज सुशी दोस्तों हमेशा आपने दिल की बात सुनो तुम सत्य मुझसे चुपाते हैं गुर्देव से समझाते हैं लेकिन गुर्देव की किसी भी बात को वो स्विकार नहीं करता एक दिन दोनों पहाडों में घूम रहे थे तभी एक पंची का गीत सुनाई दिया गुर्देव ने पूछा क्या तुमने भी उस पंची को गाते हुँ सुना शिश्य ने भी पंची को गाते हुँ सुना था उसने कहा जी सुना तो अब तुम जानते हो कि मैंने तुमसे कुछ नहीं चुपाया गुर्देव ने कहा तब शिश्य ने जुक कर कहा जी गुरुदेव, क्या कहा था आपने? आपने सैंक्डों पंच्छियों को गाते हैं सुना है और हजारों रुक्ष हजारों पेड़ देखे हैं। रुक्ष देखा था या सिर्फ पेड़ नाम की चीज देखी थी। दोस्तों इन बातों में सुचिए। शिश्य और गुरुदेव की बातें आगे क्या होती हैं मैं आपको बार में बताओंगा। हम बातें कर रहे हैं दिल से तहे दिल से। मैं आपका दोस्ताब का आजीज सुशील कजवानी। दोस्तों अगर आप एक व्रिक्ष की और नजर डालें और केवल एक व्रिक्ष देखें तो आपने दरसल व्रिक्ष देखा ही नहीं। पर जब एक व्रिक्ष को देखें और आपको एक करेश्मा, एक मिराकल, एक चमतकार नजर आए तभी आपने सच मुच उसे देखा है। एक पंची के चह चहाने पर एक पंची के गाने पर एक कोयल के कुहु कुहु पर आपका दिल अद्भुत कुतुहल से भर गया हूँ, क्या ऐसा कभी नहीं हुआ? परमात्मा की खोच में हम बहुत जादा सोचते हैं, बहुत जादा ध्यान करते हैं, बहुत जादा बोलते हैं, शब्दों के खेल में उलजे रहते हैं, निशब्द होकर, खामोश होकर हर तरफ देखिए। टिम टिमाते हुए सितारे, खोश्बुदार फूल, मुर्जाता हुआ पत्ता, एक पंची, कोई पत्थर, पानी की एक भूंद, बच्चे की एक मुस्कराहत, किसी भी चीज़ को देखिए, देखिए, सुनिए, खोश्बु सुंगिए, सपर्ष कीजिए, स्वार लीजिए, महसूस कीजिए, फिर बहुत जल्द, बहुत जल्द, किसी भी पल, आप उसे देख पाएंगे, परमात्मा को देख पाएंगे, हम बातें कर रहे हैं दिल से, मैं आपका दोस्त, आपका आजीज, सुशील, दोस्तों, शिश्य बहुत सारे सवाल पुछना चाहते थे, परमात परमात्मा अनन्थ है, परमात्मा के बारे में किया हुआ, हर एक विधान उसके बारे में किये गए, हर सवाल का जवाब सच्चाई से दूर है, शिश्य हैरान हो गए, तो फिर गुरुदेव, आप परमात्मा के बारे में बात ही क्यों करते हैं, तब गुरुदेव ने कहा, पंची क्यों गाता है इसलिए नहीं कि पंची कुछ कहना चाहता है पर इसलिए कि उसका दिल गीतों से भरा है बस वो सिर्फ गाना चाहता है गुरू के शब्द उनकी बातें समझी नहीं जाती उनकी बातें उनके बोल सिर्फ सुने जाते हैं महसूस किये जाते हैं उसी तरह जैसे पेडों, दर्खतों में हवा का शीतल अहसास, नदी के बेहते हुए पानी की गुन गुनाहत और पंची का सुरिला गीत महसूस किया जाता है, फील किया जाता है ये सारा एसास दिल को इसकदर छूता है, दिल के तार इसकदर छेड़ता है, ऐसे दिव्य भाव जगाता है, जो समझ भूज और मनुश्य के ग्यान अग्यान से परे हैं बस महसूस कीजिए, फील इट, हर बात समझना जरूरी भी तो नहीं हम बातें कर रहे हैं दिल से, मैं आपका दोस आपका आजीज सुशी दोस्तों, ये एक बहुत पुरानी और बहुत एक खुबसूरत कहानी है एक आइलंट पे, एक बेट पे, एक मंदर का निर्मान किया गया दुनिया भर के बहतरीन कारीगरों ने मिलकर छोटी बड़ी हजार घंटियां बनाई जब भी हवा चलती या तूफान आता, सारी घंटियां एक लैमें यू बजने लगती कि सुनने वाले का दिल उस संगीत में धुन से जूम उटता, गा उटता, सदियां बीट गई घंटियां भी, एक प्राचीन दंत कथा के अनुसार, एक लेजन के अनुसार वो टेंपल बेल्स अब भी निरंतर बचते रहते हैं और अगर कोई चाहे तो उन्हें सुन भी सकता है इस प्राचीन लोग कथा से प्रेरित होकर एक नौजवान हजारों मील सफर करने के बाद इस बेट पे पहुंचता है इस पक्के इरादे के साथ कि समंदर में समाय हुए मंदर की घंटानाद वो जरूर जरूर सुनेगा कई दिन समंदर किनारे समंदर में खोय हुए मंदर की और मुह करके वो बैठा रहता और पूरी ताकत के साथ वो सुनता रहता पर समंदर की आवाज के सवा उसे और कुछ भी सुनाई नहीं देता उस नौजवान ने समंदर की आवाज को दबाने की बहुत कोशिश की लेकिन ये मुम्किन नहीं था मानो समंदर की गरश्टी हुई आवाज संसार भर में फैली हुई थी दोस्तो क्या वो नौजवान मंदर की घंटानाद सुन पाता है? ये मैं आपके बार में बताऊँगा हम बाते हैं कर रहें दिल से मैं आपके दोस्तापका अजीज सुशी दोस्तो एक नौजवान हजारों मील सफर करने के बाद एक बेट पे आता है इस पक्के इरादे के साथ की वो समंदर में समाय हुए मंदर की घंटानाद जरूर सुनेगा कई हफते वो अपने इस काम पे डटा रहा वो निराश हो जाता लेकिन गाओं की बुजर्ग और विद्वान उस रहस समय मंदर के घंटानाद के बारे में घंटों बाते करते और फिर वो नौजवान नए जोश के साथ अपने मकसद के पीछे लग जाता कई दिनों कई हफतों कई मेहनों की कोशिशें फिर नाकाम हो जाते उसे निराश कर देती गरश्ती हुई समंदर की लहरों के अलावा उसे और कुछ सुनाई नहीं देता उसे लगा घंटानाथ सुनना उसकी किस्मत में नहीं था उसने अपनी कोशिशें त्याग देने का फैसला किया शायद समंदर में डूबे मंदर और उसके हजार घंटियों के घंटानाथ की कहानियां सिर्फ कहानिया है They are just legends शायद ये अफसाने हैं सच नहीं उसने तैह कर लिया कि आज उसका आखरी दिन होगा वो आखरी बार समंदर किनारे आता है वहां क्या होता है ये मैं आपको बात में उताओंगा हम बातें कर रहें आपके दिल की गहराईयों से मैं आपका दोस्ताब का अजीज सुशी दोस्तों उस नौजवान को लगा कि घंटानात सुनना शायद उसकी किसमे नहीं था उसने अपनी कोशिशें त्याग देने का फैसला किया शायद शायद समंदर में डूबे मंदिर और उसके हजार घंटियों के घंटानात की कहानिया सिर्फ कहानिया है अपसाने हैं त्याजस लेजिंस उसने तैकर लिया कि आज उसका आखरी दिन होगा वो नौजवान समंदर किनारे आया समंदर और आसमां से हवाओं और नारियल के पेड़ों से अलविदा करने आया आखरी बार वो समंदर की रेट पे लेट किया बिना किसी ठेंशन के अब उसे कोई उमीद नहीं थी कोई अपेक्षा नहीं थी थोड़ी देर में नौजवान समंदर की आवाज में इतना खो गया इतना डूब गया कि अपने आप को भूल गया समंदर की आवाज ने एक ऐसी खामोशी पैदा की कि वो स्वैम को भूला बैठा इतनी गहरी खामोशी इतनी गहरी तबधता निर्मान की थी समंदर की आवास में और फिर खामोशी की उस गहराई में उसे वो ध्वनी सुनाई दी एक चोटी सी घंटी की तिन तिनाहत फिर एक और फिर एक और घंटी बजने लगी फिर एक और एक और इस तरह हजार घंटियां एक संगीत मैं लै और ताल में बजने लगी एक के बाद एक इस तरह हजार घंटियां हार्मनी में तिन तिनाहत की मधुर लै में बजने लगी और वो नौजवान खुशी से जुम उठा, उसका रिध है नाज उठा गा उठा नौजवान ने अपना लक्ष हासित कर लिया था उसे खुशियों का अमबार मिल गया था उसने हजार घंतियों का घंतानाद सुन लिया था अपने दिल में समा लिया था मेरे प्यारे तुमरु प्रेमियों क्या आप घंतानाद सुन ना चाहते हैं समंदर की आवाज को सुनिये क्या आप परमात्मा की एक जलक पाना चाहते हैं स्रिश्च्टी को ध्यान से देखिए उसकी जलक मिल चाएगी अपने आपको भूल कर खुद्रत को देखिए उसकी जलक में चाहेगी पस जरूरत है विश्वास की इसलिए हमेशा अपने दिल की बात सुनो क्योंकि दिल आखिर दिल है दिल आपका आइना है अपने दोस्त अपने अजीज सुशील का ज़वानी को इजाज़त दीजिए गुड नाइट शुबरात्री शबाख खेर